सो हे एवरीवन, मेरा नाम है दीपक विश्वकर्मा और आज आप सभी मुझे सुन रहे हैं मेरे इस यूट्यूब चैनल पर, यानी कि डार्क लेजेंड Horror Stories पर। और मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, रोज़ रात को तकरीबन साढ़े दस बजे मैं अपने इस चैनल पर लाइव आता हूं और आप सभी से बातें करता हूं। साथ ही साथ आप लोग मुझे काफ़ी सजेशंस भी देते हैं कि मुझे नेक्स्ट वीडियो किस पर बतानी चाहिए। और कल परसों की बात है, मैं लाइव में बैठा हुआ था, मुझे संदीप भाई ने, जो हमारे एक व्यूअर हैं, उन्होंने मुझसे कहा कि GoatMan पर स्टोरीज़ जो हैं वो सुनाओ। और मैंने भी सोचा कि यार काफ़ी वक्त हो गया है, मुझे तो याद भी नहीं कि मैंने लास्ट टाइम GoatMan की स्टोरीज़ जो है वो कब सुनाई थी। तो मैंने सोचा चलो अब इस टॉपिक को जो है वो फाइनल करते हैं और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को GoatMan की कुछ डरावनी कहानियाँ सुनाने वाला हूँ। और मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को ये कहानियाँ सुनकर मज़ा आएगा। कहानियाँ शुरू करने से पहले मैं आप सभी को एक और बात बता देना चाहता हूँ कि मेरा जो सेकंड चैनल है उस पर मैंने दो वीडियोस और अपलोड करी हैं और वो जो दोनों वीडियोस हैं वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं। उनमें मैंने बहुत ही अच्छी कहानियाँ सुनाई हैं। अगर आपने उन कहानियों को नहीं सुना है तो एक बार ज़रूर से सुनें। तो चलिए अपने जो हेडफोन्स हैं उन्हें लगा लीजिए, क्योंकि GoatMan की कुछ डरावनी कहानियाँ अब शुरू हो रही हैं। एक अंधेरी सुनसान रात में दो पुलिस वाले आपस में बात कर रहे थे। एक का नाम था रिक और दूसरे का नाम था जो। रिक ने पूछा, क्या लगता है वो सभी यहीं से होकर गुजरेंगे? जिसके जवाब में जो ने कहा, हाँ, मुझे पूरा यकीन है, वो इस शहर के सबसे खतरनाक बदमाश हैं और उन्होंने ढेर सारा ड्रग्स स्मगल करके दूसरे शहर में ले जाने का प्लान बनाया है और मुझे पूरा यकीन है कि वो लोग यहीं से गुजरेंगे। जब रिक ने यह बात सुनी तब उसने हाँ में सर हिलाया और वो शांति से खड़ा हो गया। तभी अचानक से वहां से एक बहुत ही तेज तर्रार कार गुजरी। वो एक स्पोर्ट्स कार थी। उस कार को देखकर वो दोनों पुलिस वाले रिक और जो हरकत में आ गए। उन्होंने अपनी बंदूकें निकाली और उस कार पर फायर करना शुरू कर दिया। लेकिन वो कार बहुत ही ज्यादा स्पीड में थी, जिसके कारण कई गोलियां उस कार पर लगी, लेकिन बहुत सारी गोलियां उस कार पर नहीं लगी। वो कार तेजी से वहां से गुजर रही थी, इसलिए रिक और जो भी अपनी कार में बैठ गए और उस अपराधियों की कार का पीछा करने लगे। जब कार में बैठे अपराधियों को पता चला कि पुलिस वाले उनका पीछा कर रहे हैं, तब वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ गए और एक अपराधी ने अपनी बंदूक निकाली और वो विंडो से बाहर निकलकर पुलिस वालों की कार पर फायर करने लगा। पुलिस वालों ने भी जवाबी कार्रवाई करी और उन्होंने भी फायर किया। उनके बीच बहुत ही खतरनाक लड़ाई चल रही थी।
अपराधी अपनी कार को बहुत ही स्पीड से वहां से लेकर जा रहे थे और पुलिस वाले भी काफी स्पीड में कार चला रहे थे। उनकी स्पीड सौ के पार चली गई थी। उस कार में बैठे हुए जो अपराधी थे वो शहर के सबसे बड़े अपराधी थे, जिसमें तीन अपराधी थे। एक अपराधी का नाम जो था वो था रॉकी। रॉकी शहर का सबसे बड़ा बदमाश था और वहीं उसके जो दो साथी थे वो भी किसी से कम नहीं थे। वो भी शहर के सबसे बड़े बदमाश थे, जिनका नाम था टोनी और रॉबर्ट। रॉकी अपनी बंदूक से पुलिस वालों के ऊपर फायर कर रहा था ताकि पुलिस वाले उनकी कार का पीछा ना कर पाए, और रॉबर्ट भी रॉकी की पूरी मदद कर रहा था। उनके बीच जो रोड रेज थी वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक थी। तभी अचानक से वो जो अपराधियों की कार थी वो एक बहुत ही डरावने और वीरान जंगल में जा घुसी और उस जंगल को देखकर वो जो पुलिस वाला था जो कार चला रहा था उसने तुरंत कार को रोक दिया। जो ने पूछा, आपने कार क्यों रोक दी? तुरंत तुरंत कार को भगाइए वरना वो भाग जाएंगे। और उसके बाद रिक ने कहा, अब हमें उनका पीछा करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे भी हम उनका एनकाउंटर करने वाले थे, लेकिन इस जंगल में जाने के बाद उन्हें वैसे भी मरना ही है, तो उनका पीछा करके कोई फायदा नहीं है। जो को कुछ समझ नहीं आया और उसने पूछा, ऐसा क्या है इस जंगल में? और तभी उस जंगल से एक डरावनी आवाज आई। उस आवाज को सुनकर जो बहुत ही ज्यादा डर गया और एक ने कहा, पता चल गया क्या है डरावना? जो ने पूछा, वो तो ठीक है, लेकिन ये आवाज थी किसकी? जिसके जवाब में रिक ने कहा, GoatMan की। GoatMan एक ऐसा जानवर जो आधा भेड़ होता है और आधा इंसान। ये बहुत ही ज्यादा हैवान तरीके से लोगों को मारना पसंद करता है। रात के वक्त ये जंगलों में घूमता है और लोगों का शिकार करता है। काफी सालों से ये GoatMan इस जंगल में रह रहा है, जिसके कारण इस जंगल में कोई भी जाता नहीं है। रात तो क्या, दिन में भी लोग इस जंगल में जाने से डरते हैं। और ये सभी बेवकूफ अपराधी अपनी कार को उसी जंगल में लेके घुस गए। अब मुझे पूरी उम्मीद है इनमें से कोई जिंदा नहीं बचेगा। ये कहकर रिक ने अपनी कार को रिवर्स गियर में लिया और वो अपनी कार को लेकर उस जंगल से दूर जाने लगा।
रिक और जो पुलिस स्टेशन पहुंच गए और वहीं दूसरी तरफ वो जितने भी अपराधी थे, तीन अपराधी, रॉबर्ट, टोनी और रॉकी, वो तीनों कार में बैठे हुए थे और जश्न मना रहे थे। उन्हें ऐसा ही लग रहा था कि उन्होंने पुलिस वालों को पिछाड़ दिया है और अब वो एकदम आज़ाद है। अब वो दूसरे शहर में जाकर अपने ड्रग्स को बेचेंगे और पैसा कमाएंगे। वो तीनों यही सब सोच रहे थे। जंगल के बीचों बीच बने हुए रास्ते से होते हुए उनकी कार गुजर रही थी, लेकिन वो जंगल बहुत ही ज़्यादा लंबा और घना था, जिसके कारण कई किलोमीटर कार चलने के बाद भी वो जंगल खत्म नहीं हुआ। आखिर में रॉकी ने पूछा, अरे ये जंगल है क्या है, खत्म ही नहीं हो रहा है, मेरा तो दिमाग खराब हो गया है, कब हम दूसरे शहर पहुंचेंगे? टोनी ने कहा, यार मैं भी तो इतनी देर से ये कार चला रहा हूं, लेकिन ये जंगल खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। मुझे तो लगता है ये जंगल अमेज़न का जंगल है। टोनी ने कहा, यार ये जंगल तो बहुत ही ज़्यादा लंबा है, मानना पड़ेगा। इतनी देर से मैं बस कार को ड्राइव किए जा रहा हूँ किए जा रहा हूँ, वो भी इतनी ज़्यादा स्पीड में, फिर भी जो है ये जंगल खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। रॉबर्ट ने पीछे बैठे बैठे कहा, कोई बात नहीं, हमें घबराने की ज़रूरत नहीं है, वैसे भी वो पुलिस वाले हमारा पीछा नहीं कर पाए और वापस लौट गए, तो अब हमें घबराने की कोई दिक्कत नहीं है। रॉकी ने कहा, एक बार मैं पीछे देख लूं, कहीं पीछा तो नहीं कर रहे। और उसके बाद रॉकी ने कार की विंडो से अपना सर जो था वो बाहर निकाला और अच्छे से देखा तो उसे कोई भी नजर नहीं आया और वो हंसने लगा और उसने कहा, कितने निखट्टो पुलिस वाले थे, हमें पकड़ ही नहीं पाए। खैर उनकी भी कोई गलती नहीं है, अब हमारे जैसे अपराधियों को पुलिस वाले पकड़ने लगेंगे तब तो दुनिया खत्म हो जाएगी। ये बात कहकर रॉकी हंसने लगा और रॉबर्ट और टॉनी भी हंसने लगे। तभी अचानक से उस जंगल में एक डरावनी सी आवाज़ आई और उस आवाज़ को सुनकर रॉबर्ट, टोनी और रॉकी तीनों की जो थी वो हालत खराब हो गई, क्योंकि वो जो आवाज़ थी वो किसी राक्षस की थी। रॉबर्ट ने कहा, ये किसकी आवाज़ थी? क्या तुम दोनों में से किसी को पता है ये कौन से जानवर की आवाज़ थी? और उसके बाद टोनी ने कहा, मुझे नहीं लगता कि ये किसी जानवर की आवाज़ थी, मुझे तो ये किसी राक्षस की आवाज़ लगती है, इतनी डरावनी आवाज़ किसी राक्षस की हो सकती है। और उसके बाद रॉकी ने कहा, हाँ मुझे भी ये सेम ही लगता है, एक काम कर, यहां से गाड़ी रिवर्स ले ले, गाड़ी रिवर्स ले ले और किसी और रास्ते से चलते हैं। जिसके जवाब में टोनी ने कहा, क्या तेरा दिमाग खराब हो गया है? मैं गाड़ी रिवर्स ले लूं? क्या पता वो पुलिस वाले जंगल के बाहर ही हमारा इंतजार कर रहे हो तो क्या करेगा? चुपचाप से यहीं से होकर हमें जाना पड़ेगा। वैसे भी घबराने की जरूरत नहीं है, हमारे पास कार है, हम कार में सुरक्षित हैं। कोई भी बाहर का जानवर और जिसकी भी आवाज़ है वो हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकता। और ये बात सुनकर रॉकी और रॉबर्ट के शरीर में जान आई और टोनी जो था वो कार को थोड़ा और स्पीड में वहां से निकालने की कोशिश करने लगा।
लेकिन तभी ऐसा कुछ हुआ जिसके बाद वो तीनों कांपने लगी। आगे का जो रास्ता था वो खत्म हो चुका था और आगे एक बहुत ही गहरी खाई थी। उस खाई को देखकर टोनी ने रॉबर्ट और रॉकी की तरफ देखा। रॉकी ने कहा, ये क्या, ये तो रास्ता ही खत्म हो गया, अब हम यहां से आगे कहां जाएंगे? उसके बाद टोनी ने कहा, ये तो मैं भी सोच रहा हूं, मैं तो बस स्पीड स्पीड में फास्ट एंड फ्यूरियस बनते बनते इस जंगल में ले आया, मुझे क्या पता था इस जंगल में ऐसे रास्ता खत्म हो जाएगा और खाई शुरू हो जाएगी। और उसके बाद रॉबर्ट ने कहा, अब तो कोई रास्ता नहीं है, अब हमें वापस रिवर्स गियर ही लेना पड़ेगा। उसके बाद टोनी ने कहा, मुझे तो लगता है हमें थोड़ी देर इंतज़ार करना चाहिए, क्योंकि मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ वो पुलिस वाले अपनी कार लेकर जंगल के बाहर हमारा ही इंतज़ार कर रहे होंगे, और अगर अब हम उस रास्ते पर गए तब वो पक्का हमें पकड़ लेंगे। रॉकी ने कहा, तो तेरे कहने का मतलब क्या है, अब उन पुलिस वालों से डरकर हम यहां पर फंसे रहे? हाँ, तूने वो आवाज नहीं सुनी? मुझे तो लगता है कि हमें पुलिस वालों से नहीं बल्कि ये जिसकी भी आवाज है उससे खतरा है। और तभी उस जंगल में वो आवाज जो थी वो वापस गूंजी। टोनी बहुत ही ज्यादा डर गया और उसने सोच लिया कि वो कार को जंगल से बाहर निकालेगा, इसलिए उसने कार को यू टर्न लिया और वो कार को यू टर्न ले ही रहा था। तभी उसने कार के सामने एक दस फुट के आदमी को देखा जिसके शरीर पर बाल ही बाल नजर आ रहे थे और उसका जो सर था वो बकरे का था। और उसने कार की बोनट को पकड़ा और उसने कार को धक्का लगाना शुरू कर दिया। ये देखकर टोनी ने कार की स्पीड को तुरंत सौ के पार पहुंचा दिया, लेकिन कार आगे बढ़ी नहीं रही थी। उस आदमी ने कार को अपने हाथों से ही रोक रखा था और इसी बात से उसकी ताकत का अंदाजा लगाया जा सकता था कि पूरी स्पीड में भी वो कार आगे नहीं बढ़ पा रही थी और वो एक स्पोर्ट्स कार थी। वो जो आदमी था वो दिखने में तो डरावना था ही, उसे देखकर टोनी, रॉबर्ट और रॉकी तीनों चिल्लाने लगे और वो जो आदमी था वो चुपचाप उनकी कार को पीछे की ओर धक्का देने लगा। थोड़ी देर में वो समझ गए कि वो जो आदमी है वो उनकी कार को उस खाई में गिराना चाहता है। टोनी ने चिल्लाते हुए कहा, रॉकी, क्या तूने गन सिर्फ पिचकारी पिचकारी खेलने के लिए ले रखी है? मार इसको, गोली मार। उसके बाद रॉकी ने अपनी गन निकाली और उस आदमी पर तुरंत ताबड़तोड़ फायर किए, लेकिन उसकी एक भी गोली का असर उस आदमी पर नहीं हुआ।
उसको सारी गोलियां छूकर निकल गई और जितनी गोलियां उसके शरीर पर लगी वो उसके आर पार निकल गई, लेकिन उसके शरीर पर कोई भी नुकसान नहीं हुआ और वो एक बहुत ही डरावनी आवाज में हंसने लगा। धीरे धीरे वो जो आदमी था जिसे GoatMan कहा जाता है, वो उन अपराधियों की कार को धक्का लगाते हुए खाई के पास ले जाने लगा और रॉकी ने कार से निकलकर वहां से भागने की कोशिश करी, लेकिन जैसे ही उसने जमीन पर पहला कदम रखा तो उस GoatMan ने रॉकी का इतना बुरा हाल किया जिसे देखकर टोनी और रॉबर्ट की रूह कांप गई। जैसे ही रॉकी ने जमीन पर कदम रखा, उस GoatMan ने रॉकी पर हमला किया एक डरावनी आवाज के साथ। उस GoatMan ने रॉकी का हाथ पकड़ा और उसके हाथ को उखाड़ दिया और हाथ उखाड़कर वो उसी हाथ को खाने लगा। ये सब देखकर रॉकी की चीख निकल गई और उसकी चीख से पूरा जो जंगल था वो गूंज गया। उसके बाद उस GoatMan ने रॉकी का जो सर था वो टोनी और रॉबर्ट के सामने ही उखाड़ दिया और उसके शरीर को खाई में फेंक दिया। और ये देखकर टोनी और रॉबर्ट भी समझ गए कि कार से निकलने का मतलब एक बहुत ही दर्दनाक मौत है। उसके बाद उस GoatMan ने कार को खाई से नीचे फेंक दिया और उसी कार में टोनी और रॉबर्ट थे जो डर से बेहोश हो चुके थे। वो जो कार थी वो सीधा खाई में जाकर एक बहुत ही घने पेड़ में, जो कि हजारों साल पुराना एक बहुत ही मजबूत पेड़ था, उस पेड़ में जाकर फंस गई और टोनी को अपनी किस्मत पर यकीन नहीं हुआ। टोनी ने कहा, चुपचाप से आराम आराम से निकलते हैं, ठीक है? आराम आराम से निकलेंगे ना तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। हाँ, आराम आराम से निकलेंगे। रॉबर्ट और टोनी ने आराम से कार का दरवाज़ा खोला ताकि कार जमीन पर जाकर ना गिरे, क्योंकि वो कार काफी हल्की फुल्की ही उस पेड़ में फंसी हुई थी। जरा से भी गलती और कार सीधा जमीन से आकर टकरा जाती और टोनी और रॉबर्ट की भी मौत हो जाती। इसलिए वो दोनों हर कदम फूंक फूंक कर रख रहे थे। रॉबर्ट ने जैसे ही कार का जो दरवाजा था उसे खोला और नीचे उतरने की कोशिश करी, वैसे ही कार जो थी वो जिस पेड़ में फंसी हुई थी वो पेड़ ही टूट गया और पेड़ के समेत वो कार भी जमीन पर आकर धड़ाम से गिरी और पूरा जो वजन था पेड़ और कार का वो रॉबर्ट के शरीर पर जाकर लगा, जिसके कारण उसके शरीर का जो हर एक अंग था उसकी चटनी बन गई। और टोनी जो था वो अपनी किस्मत की वजह से जिंदा बच गया, लेकिन अपने दोस्तों की ऐसी मौतें देखने के बाद उसने भी अपने हाथ जोड़ लिए और खौफ से वो भी बेहोश हो गया। काफी देर बाद उसे होश आया। तब उसने एक आवाज सुनी, एक ऐसी आवाज जैसे कोई बकरा कुछ खा रहा हो। उसे जब अच्छे से होश आया, उसे सब कुछ दिखना शुरू हुआ, तो उसने जो कुछ भी देखा वो बहुत ही ज्यादा भयानक और डरावना था। उसने देखा कि वो जो GoatMan था वो जमीन पर बैठा हुआ था और वो रॉबर्ट के शरीर के टुकड़ों को बारी बारी करके खा रहा था और जैसे जैसे वो शरीर को खा रहा था वैसे वैसे वो आवाज भी निकाल रहा था। टोनी जैसे ही होश में आया तो ये नज़ारा देखकर उसे ऐसा ही लग रहा था कि वो जिंदा क्यों बच गया, वो क्यों नहीं मर गया। तभी उस GoatMan की जो नज़र थी वो टोनी के ऊपर चली गई और टोनी ने झूठ मूठ का मरने का नाटक किया। वो GoatMan जैसे ही टोनी के पास आया तब टोनी ने एकदम लाश की तरह एक्टिंग करना शुरू कर दिया कि वो GoatMan उसे मरा हुआ सोचकर छोड़ देगा, लेकिन उसे इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि वो GoatMan उसके साथ क्या करने वाला है। उस GoatMan ने टोनी का जो सर था उसे पकड़ा और उसे खींचना शुरू कर दिया। टोनी को इतना असहनीय दर्द हुआ कि वो चीखने लगा, लेकिन उससे पहले ही उस GoatMan ने टोनी का सर भी उखाड़कर अलग कर दिया और उसके खून को उसने पी लिया। उसके बाद उस GoatMan ने टोनी, रॉबर्ट और रॉकी के शरीर को इकट्ठा किया और उनके शरीर से सारे खून को निचोड़कर, उनकी एक एक बूंद को निचोड़कर एक बर्तन में इकट्ठा किया और उसने वो सारा खून शैतान के चरणों में अर्पित कर दिया और बचा हुआ वो मांस खुद खा गया।
पीटर ने काफ़ी सालों की मेहनत के बाद एक पुलिस ऑफिसर की पोस्ट को हासिल किया था, लेकिन उसकी पोस्ट उसके होम टाउन में नहीं हुई। उसकी पोस्ट देश के किसी और शहर में हुई और अपनी पोस्ट को संभालने के लिए उसे दूसरे शहर में जाना पड़ा। दूसरे शहर में शिफ्ट होने के बाद वो अपनी ड्यूटी को करने लगा और ऐसे ही कई दिन बीत गए। एक दिन उसके पास एक फ़ोन आया। उसने जैसे ही फ़ोन उठाया तो सामने से आवाज़ आई, हेलो मिस्टर पीटर, मैं बोल रहा हूँ, आपका साथी ऑफिसर। असल में मुझे कुछ लाशें मिली हैं और मैं चाहता हूँ कि आप यहाँ पर आइए और इन्वेस्टिगेशन करिए। उसके बाद वो जो पीटर था उसने कहा, अच्छा आप मुझे लोकेशन बताइए। लोकेशन जानने के बाद पीटर ने फ़ोन को रखा और वो पुलिस स्टेशन से बाहर निकला। कार में बैठकर वो काफ़ी तेज़ी में वहाँ लोकेशन पर पहुंचा तो उसने देखा कि उस लोकेशन के पास में एक बहुत ही डरावना और भयानक जंगल है और उसी जंगल के बाहर भीड़ लगी हुई है। कई सारे पुलिस वाले वहां पर खड़े थे और इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे। तभी पीटर ने अपनी कार को रोका और वो कार से बाहर निकला। जैसे ही वो कार से बाहर निकला तो उसके जो साथी ऑफिसर्स थे वो वहां पर आए और उन्होंने कहा, पीटर तो ये लाशें मिली हैं और काफ़ी बुरी हालत में हैं, क्या लगता है किसने किया होगा ये सब? जिसके जवाब में पीटर ने कहा, अच्छा ये सारी लाशें हैं, इनकी हालत तो बहुत बुरी है। वहां पर कुल पांच लाशें गिरी हुई थी। एक का सर गायब था, एक का पैर गायब था और एक का हाथ गायब था। और ऐसे ही जितनी भी लाशें थी उनकी काफी बुरी हालत हो रखी थी। पीटर ने पूछा, क्या तुमने इनकी पॉकेट्स वगैरह चेक करी? उसके बाद उस पुलिस ऑफिसर ने कहा, हाँ मैंने चेक करी है, तो मुझे कुछ खास तो नहीं मिला, लेकिन सारा जो सामान होता है, वॉलेट और कुछ पैसे, यही सब मिला है। उसके बाद पीटर ने पूछा, क्या तुमने आईडी कार्ड्स वगैरह कुछ मिला, प्रूफ वगैरह कि ये कौन है? तो उसके बाद उस पीटर के साथी ऑफिसर ने कहा, हाँ मुझे मिले हैं, ये है आईडी प्रूफ्स, इनकी पहचान हो चुकी है, मैंने इनके घर वालों को भी कॉल कर दिया है, वो भी आते होंगे। पीटर ने वॉलेट वगैरह चेक किए तो सारे पैसे जो थे वो उसी के अंदर पड़े हुए थे। और पीटर ने कहा, सारा जो कीमती सामान है, फोन, पैसा, सब तो इन्हीं के पास है। इसका मतलब ये किसी चोर ने नहीं किया, क्योंकि अगर किसी चोर ने ये सब किया होता तो वो कुछ भी छोड़ता नहीं, पैसे, फोन वगैरह वो सब लेकर चला जाता। सब इनके पास है तो मतलब मैटर कुछ और है। इनका मर्डर इतनी भयानक तरीके से हुआ है, पता करो इनकी कोई पास्ट में दुश्मनी रही है।
क्योंकि इतनी बेरहमी से मर्डर सिर्फ पुराने दुश्मन ही कर सकते हैं। बाकी यहाँ रोड पर कहीं ना कहीं सी सी टी वी होगा ही, तो सारे सी सी टी वी को चेक करो, कुछ ना कुछ सुराग मिलेगा ही, ठीक है। उसके बाद पीटर जो था वो उन लाशों को और अच्छे से देखने लगा और हालात को समझने की कोशिश करने लगा कि आखिर क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं इस मर्डर्स की। वो ये सब देख ही रहा था, तभी अचानक से पास वाले जंगल से एक बहुत ही भयानक और डरावनी आवाज आई। उस आवाज को सुनने के बाद पीटर ने पूछा, ये किसकी आवाज है? क्या आप में से किसी को पता है? वहां पर जितने भी लोग थे सबने नाम में सर हिलाया और एक आदमी ने कहा, मुझे पता है ये किसकी आवाज है। पीटर उस आदमी के पास गया और उसने पूछा, कौन, किसकी आवाज है ये? मुझे तो किसी जानवर की आवाज लगती नहीं है। उसके बाद उस आदमी ने जवाब दिया, ये आवाज एक GoatMan की है। वो आधा इंसान और आधा भेड़ है। वो एक शैतान है जिसे लोगों को मारकर खाने में बहुत मजा आता है। मुझे तो ये भी लगता है कि ये जितने मर्डर्स हुए हैं वो उस GoatMan ने ही किए हैं। ये बात सुनकर पीटर ने अपना सर पकड़ लिया और उसने कहा, मुझे तो लगता है तुम कोई पागल हो, छोड़ो। उसके बाद पीटर ने कुछ पुलिस ऑफिसर से कहा, सुनो मेरी बात, तुम यहाँ पर नजर रखो, एक कार ले लो और कार में बैठे रहो, यहाँ पर क्या होता है क्या नहीं, हर चीज़ पर इन्वेस्टिगेशन करो और बाकी सारे सी सी टी वी फुटेजेस खंगालने हैं, मैंने तुम्हें बता ही दिया है, जितना मैंने बोला है उतना करो, उसके बाद देखते हैं, कुछ ना कुछ सुराग ज़रूर मिलेगा। ये कहकर पीटर अपनी कार में बैठा और वापस पुलिस स्टेशन आ गया। वो सोच रहा था कि आखिर वो जो आवाज़ है वो किसकी थी। उसे यही लग रहा था कि किसी ना किसी जानवर की होगी, क्योंकि दुनिया में इतनी तरह के जानवर पाए जाते हैं। अब हर जानवर की आवाज़ पीटर को तो मालूम हो नहीं सकती, इसलिए वो यही सोचकर चल रहा था कि वो किसी नॉर्मल जानवर की आवाज़ होगी। अपनी डे शिफ्ट को कंप्लीट करने के बाद पीटर अपने घर चला गया। रात के वक्त वो खाना खाकर सो गया। तभी अचानक से उसका फोन बजा। जैसे ही उसने फोन उठाया तब उसे पता चला कि जिन पुलिस वालों को उसने उस जगह पर रहकर इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कहा था, उन पुलिस वालों की हत्या हो गई है। ये बात सुनकर उसने कोई देरी नहीं करी और वो अपने घर से सीधा उस लोकेशन पर पहुंच गया जो उस जंगल के पास में था। वहां पर उसने पुलिस वालों की हालत देखी तो उसकी भी रूह कांप गई। पीटर ने जब उन पुलिस वालों की लाशें देखी तो उनका भी वही हाल हुआ था जो पिछली पांच लाशों का हुआ था। उन पुलिस वालों के पैर का जो मांस था उसे खा लिया गया था। ऐसा लग रहा था जैसे उनके पैरों को किसी ने काफी बुरी तरह से चबाया हो और उसका मांस खा लिया हो। पीटर बहुत ही ज्यादा हैरान था कि आखिर इतना जानवरपना कौन कर सकता है। और तभी उस जंगल से फिर से वही आवाज आई। उस आवाज को सुनकर अब पीटर को समझ आ गया कि हो ना हो उस आवाज का और इन कत्लों का आपस में कोई ना कोई संबंध जरूर है। उसके बाद पीटर अपने घर वापस आ गया और सुबह पुलिस स्टेशन पहुंचकर उसने अपना काम शुरू किया। उसने सबसे पहले फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को कॉल किया। जैसे ही उसने कॉल किया तो सामने से एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के ऑफिसर ने कॉल को पिकअप किया। पीटर ने कहा, हेलो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। और उस फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के ऑफिसर ने कहा, जी बोलिए कौन। पीटर ने अपना इंट्रोडक्शन दिया और पीटर ने पूछा, जो हमारा जंगल है शहर में, उसमें कोई खतरनाक जानवर तो नहीं रहता? जिसके जवाब में उस फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के ऑफिसर ने कहा, खतरनाक जानवर, वो भी उस जंगल में? नहीं नहीं, आपको कोई गलतफहमी हुई है। उस जंगल में जितने भी खतरनाक जानवर थे हमने सबको पकड़कर नॉर्मल जो जंगल होते हैं वहाँ छोड़ दिया है। वो जंगल पूरा सेफ है, वहाँ पर कोई भी खतरनाक जानवर नहीं है। जब ये बात उस पीटर ने सुनी तो उसे काफ़ी अजीब लगा कि आखिर अगर उस जंगल में कोई डरावना और खतरनाक जानवर नहीं है तो आवाज़ किस जानवर की है। पीटर ने इस बारे में भी पूछा तो उस फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के ऑफिसर ने कहा, अरे वो एक जानवर होता है, उसी की आवाज़ है और कोई बात नहीं है। वो एकदम शांत तरह का जानवर होता है, छोटा सा, वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकता। और पीटर को समझ नहीं आया कि आखिर कोई छोटा मोटा जानवर होगा तो उसकी आवाज़ इतनी दूर तक थोड़ी आएगी। और उसे समझ आ गया कि ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाले कुछ ना कुछ छुपा रहे हैं। और पीटर ने कहा, ठीक है, अगर आप कहते हैं तो मैं मान लेता हूं। पीटर ने फोन रखा और उसने फैसला किया कि वो रात के वक्त खुद कुछ पुलिस वालों के साथ उस जंगल में जाएगा और देखेगा कि आखिर उस जंगल में ऐसा कौन सा जानवर है जो इतना छोटा है और उसकी आवाज़ इतनी दूर तक आती है। पीटर को पूरा यकीन था कि ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वाले अपनी नाकामयाबी छुपाने के लिए झूठ बोल रहे हैं और वो इस झूठ को भी पकड़ना चाहता था और जितने मर्डर हुए हैं उसके पीछे जो अपराधी है उसे भी पकड़ना चाहता था। पीटर अपने साथी ऑफिसर्स के साथ रात के वक्त उसी लोकेशन पर पहुंचा जहां मर्डर हुए थे और वो वहीं पर इंतजार करने लगा। देखते ही देखते रात के बारह बज गए। तभी उस जंगल से फिर से आवाज आई और ये वही आवाज थी। तभी वहां उन्होंने उस जंगल के पास में एक आदमी को देखा जो दिखने में बहुत अजीब था। उसके शरीर पर ढेर सारे बाल थे और जैसे ही पीटर ने उस आदमी को देखा तो पीटर ने कहा, वो कौन है जंगल के पास में? गाड़ी को भगाओ, मुझे लगता है वही है कातिल। और उसके बाद वो जो ड्राइवर था उसने कार को भगाना शुरू किया। वो कार को जंगल के पास ले जाने लगा, लेकिन तभी वो जो आदमी जंगल के पास नजर आ रहा था वो इतना ज्यादा तेज था कि देखते ही देखते वो उस जंगल में भाग गया और कहीं गायब हो गया।
जंगल के बाहर कार रोककर पीटर ने अपनी गन निकाली और वो अपने साथी ऑफिसर्स के साथ उस जंगल के अंदर घुस गया और वो आवाज लगाने लगा, कौन है, कौन है, बाहर निकलो वरना मारे जाओगे। अगर मैंने तुम्हें देख लिया तो सीधा एनकाउंटर कर दूंगा। अगर जिंदा रहना चाहते हो तो तुरंत सरेंडर कर दो। तभी अचानक से पास की झाड़ी में एक हलचल हुई और उसके बाद वहां पर पीटर ने अंधाधुंध गोलियां चलानी शुरू कर दी और साथ ही साथ उसके जो साथी ऑफिसर्स थे उन्होंने भी अंधाधुंध गोलियां चलानी शुरू कर दी। लेकिन तभी उस झाड़ी में से एक छोटा सा जानवर निकला और वो कहीं और चला गया। उसके बाद पीटर ने इधर उधर देखा, तभी उसे फिर से वही आवाज़ सुनाई दी और उस आवाज़ का पीछा करते करते पीटर और उसके पुलिस ऑफिसर साथी आगे बढ़ने लगे। तभी पीटर ने कहा, तुम एक काम करो, तुम इस डायरेक्शन में जाओ और मैं यहां देखता हूं, यहीं कहीं होगा वो अपराधी। हिम्मत बांधे रखना, समझे? वो कुछ भी हो सकता है, हो सकता है कोई जानवर हो, इसलिए तुरंत देखते ही गोली मार देना, ठीक है? और उसके बाद उस साथी ऑफिसर ने कहा, ठीक है। पीटर आगे बढ़ने लगा और वो साथी ऑफिसर भी दूसरे डायरेक्शन में चला गया। पीटर आसपास पूरी चौकन्नी नजर रख रहा था, कहीं भी कोई भी हलचल होती थी तो पीटर सीधा फायर कर देता था। तभी अचानक से उसके साथी ऑफिसर के चिल्लाने की आवाज सुनाई दी। पीटर उस डायरेक्शन में भागता हुआ गया तो उसने देखा कि एक बहुत बड़ा पेड़ उस साथी ऑफिसर के पैर पर गिरा हुआ था और वो जो साथी ऑफिसर था वो दर्द से चिल्ला रहा था। पीटर उसकी मदद करने के लिए उसके पास भाग ही रहा था, तभी एक झाड़ी में से एक आठ फुट का आदमी निकला जिसके पूरे शरीर पर बाल थे और उसके सर पर भेड़ जैसी सींगें थी। उसके हाथ पैर बिल्कुल इंसानों जैसे थे। वो दिखता एकदम इंसानों जैसा था, लेकिन उसका सर एकदम भेड़ जैसा था। उस अजीब से जीव को देखकर पीटर अपनी आंखों पर विश्वास नहीं कर पा रहा था और उसके पास विश्वास करने का वक्त भी नहीं था। इससे पहले वो अजीब सा दिखने वाला जीव उसके साथी ऑफिसर को कोई नुकसान पहुंचा पाता, उससे पहले ही पीटर ने अंधाधुंध गोलियां उस जीव को मारना शुरू कर दिया। लेकिन सारी गोलियां उसके शरीर में लगने के बाद भी उसे कुछ ज्यादा असर नहीं पड़ा, बस उसके शरीर से खून बहने लगा। पीटर ने तुरंत फायरिंग को जारी रखा। तभी खून निकलते निकलते ही उसने पीटर के साथी ऑफिसर का सर उखाड़ दिया और वो सर को लेकर कहीं जंगल में गायब हो गया। और उस जंगल से एक आवाज आई, पीटर ने घबराहट में इतनी ज़्यादा गोलियां चला दी थी कि उसके पास गोलियां बची ही नहीं थी और अपने साथी ऑफिसर्स की इतनी डरावनी मौत देखने के बाद उसमें ज़रा सी भी हिम्मत नहीं बची थी कि वो उस जंगल में रुके। पीटर वहां से भागने लगा। वो उस जंगल से बाहर जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो जंगल के बहुत ही ज़्यादा अंदर आ गया था, जिसकी वजह से वो जंगल के बाहर नहीं पहुंच पा रहा था। पीटर उस जंगल से निकलने ही वाला था, तभी अचानक से किसी ने उसका पैर पकड़ लिया और उसे खींच के उस जंगल में वापस ले जाने लगा। पीटर ने जब देखा कि आखिर उसे कौन खींच रहा है, तो वो वही अजीब सा दिखने वाला भेड़ मानव था। पीटर ने अपनी ताकत का इस्तेमाल करते हुए उस भेड़ मानव से बचने की कोशिश करी और अपना पैर छुड़ाने की कोशिश करने लगा। तभी अचानक से उस भेड़ मानव ने एक जोरदार वार उस पीटर के पैर पर किया, जिसकी वजह से उसका पैर जो था वो टूट गया। उसके पैर की जो हड्डी थी वो पूरी तरह से टूट के अलग हो गई और पीटर के शोर से पूरा जो जंगल था वो मानो गूंज सा गया। उस भेड़ मानव ने पीटर का पैर छोड़ दिया और एक कोने में पेड़ के पास बैठ गया। पीटर वहां से भागने की कोशिश करने लगा, लेकिन एक पैर टूटा होने की वजह से वो वहां से बिल्कुल भी भाग नहीं पा रहा था। वो ठीक से खड़ा तक नहीं हो पा रहा था। दर्द से उसकी जान निकले जा रही थी और पीटर उस भेड़ मानव को देख रहा था। वो भेड़ मानव एकदम शांत था, उसे किसी बात की कोई परवाह नहीं थी। पीटर वहां से भागने की कोशिश करने में इतना ज्यादा पागल हो गया था कि उसकी जो पैर की हड्डी थी वो तो टूट पहले ही गई थी, लेकिन उसकी पागलपन की वजह से उसका जो पैर था वो पूरा उखड़कर अलग हो गया। उसके बाद वो भेड़ मानव उठा। पीटर अपने आप को घसीटता हुआ उस भेड़ मानव से दूर जाने की कोशिश करने लगा, लेकिन तभी वो भेड़ मानव पीटर के पास आया और उसका पैर उठाकर उसे चबाने लगा, जैसे कोई भेड़ घास को चबाता है। और वो भेड़ मानव पीटर का पैर चबाते हुए वहां से चला गया। पीटर बहुत ही ज्यादा घायल था और वो मदद की गुहार लगा रहा था। उसके पैर से बहुत ही ज्यादा खून बह चुका था और उसकी मदद करने के लिए कोई वहां पर नहीं आया, क्योंकि वो जंगल ही ऐसा था कि लोग उससे डरते थे और कहीं ना कहीं शहर में लोगों को पता था कि उस जंगल में GoatMan रहता है। लेकिन पीटर उस शहर में नया था और जितने भी ऑफिसर्स उसके साथ आए थे वो सभी अलग अलग शहर से थे, उन्हें भी इतनी जानकारी नहीं थी। इसलिए फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के लोगों ने अपनी नाकामयाबी छुपाने के लिए पीटर से झूठ बोला था कि उस जंगल में कोई भी खतरनाक जानवर नहीं है। और आखिर में खून ज्यादा बहने की वजह से पीटर की भी मौत हो गई।
तो ये थी GoatMan की कुछ डरावनी कहानियां। मुझे पूरी उम्मीद है आप सभी को सुनने में मज़ा आया होगा। अगर आप सभी को कहानियां सुनने में मज़ा आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना और एक comment ज़रूर से करना कि आपको कहानी और आवाज़ कैसी लगती है। बाकी अगर आपको कोई भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हो, आप किसी भी टॉपिक पर हॉरर स्टोरी सुनना चाहते हो तो comment कर देना। अदरवाइज मैं साढ़े दस बजे रोज़ लाइव आता हूँ, तो आप लाइव में जुड़े और अपने सजेशंस ज़रूर दें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.